तुम अंदर आ सकते हो, इस सेंटेंस की इंग्लिश जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए इस सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। तो दोस्तों, जब भी हिंदी सेंटेंस के अंत में सकते हो, सकता है, सकते हैं करके आए और उस सेंटेंस से संभावना, अनुमति या अनुरोध का बोध हो, तो ऐसे सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए मे का प्रयोग करते हैं। तो यह अफर्मेटिव सेंटेंस है, तो पहले सब्जेक्ट लिखेंगे और इस सेंटेंस का सब्जेक्ट है तुम, तो पहले हम लिखेंगे तुम की इंग्लिश यू, उसके बाद मे, उसके बाद वर्ब। वर्ब है इस सेंटेंस का आ सकते हो यानी कि आना, आना को इंग्लिश में कम कहते हैं, तो मे के बाद देखेंगे कम, उसके बाद हम लिखेंगे अदर वर्ड्स और जो भी ऑब्जेक्ट होते हैं। इसमें अंदर आ सकते हो यानी कि अंदर की English in, you may come in, तुम अंदर आ सकते हो, इस सेंटेंस की इंग्लिश है you may come in, you may come in. दोस्तों, यदि यही सेंटेंस होता तुम बाहर जा सकते हो, you may go out, you may go out. तो दोस्तों, ऐसे और भी सेंटेंस का इंग्लिश ट्रांसलेशन वीडियो देखने के लिए इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।